हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर नीलम आपका अपनी चैनल स्टडी एंड रिसर्च में स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज हम स्टडी करने वाले हैं cabinet mission और उस और भी कुछ टॉपिक्स हैं जिनकी हम स्टडी करेंगे। और ये स्टडी होती है डिस्क्रिप्टिव वे में। जो न्यू व्यूअर है उनको मैं बता दूँ कि दिन में हम एक एम सी क्यूज़ लगाते हैं, या तो ओल्ड पेपर रहता है या प्रैक्टिस सेट रहता है, लेकिन हिस्ट्री बेस्ड रहता है। और उसके बाद रात में हम एक स्टडी करते हैं डिस्क्रिप्टिव वे में। तो ये स्टडी डिस्क्रिप्टिव वे में है। तो चलिए इसे हम स्टडी करना शुरू करते हैं। इस तरह का वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को जरूर प्रेस कर लें ताकि इस तरह का वीडियो जब भी अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। और इसके साथ ही आप कमेंट बॉक्स में कमेंट और कॉम्प्लीमेंट भी ज़रूर करें, जिससे मैं अपने वीडियोस में आपके अकॉर्डिंग इम्प्रूवमेंट ला सकूं। तो सबसे पहला जो हमने टॉपिक लिया है वो है इसमें cabinet mission, और ये सीरीज़ हंड्रेड है, याद रखिएगा। ये पूरी सीरीज़ क्रिएट किए हुए हैं, लेकिन स्टार्टिंग वाले पर नंबर नहीं दिया गया है, लेकिन आप डिस्क्रिप्टिव प्लेलिस्ट में जाएंगे तो वहाँ पर आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे। और बाद के जो मॉडर्न हिस्ट्री के हैं वहाँ से मैंने इसमें नंबरिंग कर दी है ताकि आपको सुविधा रहे कि आपने कितनी स्टडी की। तो अभी आपको सीरीज़ नंबर्स में ही मिलेंगे, आ, लेकिन पिछले वीडियोस में संशोधन करने का मुझे समय नहीं मिल पा रहा है, लेकिन जैसे ही समय मिलता है मैं पिछले वीडियोस पे भी संशोधित करके नंबरिंग यानी सीरीज़ नंबर ऐड कर दूंगी। तो चलिए अपनी स्टडी पे चलते हैं। भारत की संवैधानिक समस्याओं के समाधान हेतु ब्रिटिश प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली ने 19 फरवरी 1946 ईस्वी को एक cabinet mission भेजने की घोषणा की। cabinet mission 24 मार्च 1946 को भारत पहुंचा। इस मिशन से ब्रिटिश कैबिनेट के तीन मंत्री, कौन-कौन से मंत्री थे? सर पैथिक लॉरेंस, फिर जो कि भारत सचिव थे सर स्टैनफोर्ड क्रिप्स, व्यापार बोर्ड के अध्यक्ष लॉर्ड ए वी अलेक्जेंडर, नौसेना प्रमुख सम्मिलित थे। cabinet mission की घोषणा करते समय लॉर्ड पैथिक लॉरेंस ने स्पष्ट किया आ, स्पष्ट किया आ, एक मिनट, हाँ, सम्मिलित थे। cabinet mission की घोषणा करते समय लॉर्ड पैथिक लॉरेंस ने स्पष्ट किया कि इसका उद्देश्य स्वतंत्र भारत का संविधान तैयार करने के लिए शीघ्र ही एक कार्यप्रणाली तैयार करना तथा अंतरिम सरकार के लिए आवश्यक प्रबंध करना था।
cabinet mission ने प्रथम तीन सप्ताह तक विभिन्न राजनीतिक दलों के नेताओं, वायसराय की कार्यकारिणी परिषद के सदस्यों तथा देसी रियासतों के शासकों से इस संदर्भ में विचार विमर्श किया। परंतु जब कोई सर्वसम्मत परिणाम नहीं आया तो मिशन ने शिमला में एक त्रिदलीय सम्मेलन बुलाया, जिसमें कांग्रेस की तरफ से अबुल कलाम आज़ाद, जवाहरलाल नेहरू, इस पे नाम पर क्वेश्चन पूछा जाता है, अबुल कलाम आज़ाद, जवाहरलाल नेहरू, सरदार पटेल और मुस्लिम लीग की तरफ से मोहम्मद अली जिन्ना तथा लियाकत अली खां को तीन वर्गों में बांटा गया जो निम्नलिखित थे। वर्ग अ, हिंदू नवाब इस्लाम खां तथा सरकार की तरफ से वायसराय व मिशन के तीन सदस्यों ने भाग लिया। 5 से 11 मई 1946 ईस्वी तक चले शिमला सम्मेलन में मुस्लिम लीग द्वारा पाकिस्तान की मांग पर अड़े रहने के कारण कोई सर्वसम्मत हल नहीं निकाला जा सका। अतः cabinet mission ने अपनी तरफ से ही 16 मई 1946 ईस्वी को एक योजना प्रस्तुत की, जिसके प्रमुख प्रावधान निम्न थे। तो क्या प्रावधान थे? ब्रिटिश प्रांतों और देसी रियासतों को मिलाकर एक संघ बनाया जाए जिसके अधीन वैदेशिक मामले, सुरक्षा और संचार व्यवस्था हो तथा इसके लिए उचित आर्थिक संसाधनों की व्यवस्था हो। संघ की एक कार्यकारिणी व व्यवस्थापिका सभा हो जिसके सदस्य ब्रिटिश प्रांतों तथा देसी रियासतों से चुने जाएं। अवशिष्ट शक्तियां प्रांतों में निहित हो। किसी भी सांप्रदायिक निर्णय पर दोनों बहुसंख्यक जातियों का बहुमत तथा संपूर्ण सदन का बहुमत होना अनिवार्य किया जाए। प्रांतों को इस बात की स्वतंत्रता हो कि वे परस्पर मिलकर अपने पृथक शासन संबंधी वर्ग का निर्माण कर सके। संविधान निर्माण के लिए संविधान निर्माण सभा के गठन का प्रावधान किया जाए, जिसके कुल तीन सौ नवासी सदस्यों के चुनाव की बात थी, जिसमें दो सौ बानवे सदस्य ब्रिटिश भारत के, तिरानवे सदस्य देसी रियासतों के तथा चार सदस्य कमिश्नरी क्षेत्र के होने थे। प्रत्येक 10 लाख की जनसंख्या पर एक सदस्य का चुनाव किया जाना चाहिए। प्रांतों तथा रियासतों को जनसंख्या के आधार पर प्रतिनिधित्व देने का निर्णय लिया गया। प्रांतों के लिए अलग संविधान की भी व्यवस्था थी, जिसके बारे में यह कहा गया कि संविधान सभा की प्रारंभिक बैठक के बाद सदस्य अपने आप को तीन वर्ग में बांट लेंगे। तो तीन वर्ग में ये विभाजित हो जाएंगे। इस प्रकार प्रांत बहुमत वाले प्रांतीय गुट, जिसमें मद्रास, बंबई, संयुक्त प्रांत, उड़ीसा, बिहार तथा मध्य प्रांत शामिल थे। वर्ग ब मुस्लिम बहुमत के प्रांतीय गुट जिसमें पंजाब, पश्चिमोत्तर सीमा प्रांत, सिंध और बलूचा, बलूचिस्तान शामिल थे। फिर वर्ग स देख लेते हैं, मुस्लिम बहुमत वाले पूर्वोत्तर प्रांतीय गुट, जिसमें उत्तर पूर्वी सीमा प्रांत के बंगाल तथा असम शामिल थे। वस्तुतः cabinet mission की यह योजना विलक्षण तथा अत्यंत विवादास्पद थी, क्योंकि प्रांतों का वर्गीकरण मुस्लिम लीग को संतुष्ट करने के लिए किया गया था ताकि उन्हें मुसलमान सॉरी मुस, मुस्लिम बाहुल्य प्रा, प्रांतों में प्रायः पूर्ण स्वायत्तता का उपयोग करने के लिए पाकिस्तान का सत्व प्राप्त हो सके। आगे देखते हैं, कैबिनेट कांग्रेस ने cabinet mission योजना के संविधान सभा से संबंधित प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया, किंतु अंतरिम सरकार के गठन के प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया, क्योंकि इसमें मुसलमान मुस्लिम लीग को असंभव प्रतिनिधित्व दिया गया था। मुस्लिम लीग ने पहले 6 मई 1946 को cabinet mission योजना स्वीकार कर ली, लेकिन 29 जुलाई 1946 को अपनी स्वीकृति वापस ले ली तथा पाकिस्तान को प्राप्त करने हेतु प्रत्यक्ष कार्रवाई का निर्णय लिया। तो इस पर प्रश्न बनता है, प्रत्यक्ष कार्रवाई का निर्णय कब लिया गया? तो 29 जुलाई 1946 को। 29 जुलाई 1946 को cabinet mission भारत से वापस चला गया। 16 अगस्त 1946 ईस्वी को मुस्लिम लीग ने प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस मनाया। तो प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस में ये क्वेश्चन आता है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कब मनाया गया? तो 16 अगस्त। यहाँ पे थोड़ी मिस्टेक हो गई है। प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस जो 16 अगस्त को हुआ था, 29 जुलाई को नहीं, 16 अगस्त 1946 को मुस्लिम लीग ने प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस मनाया, जो सांप्रदायिक विप्लव का सूचक था। आगे देखते हैं, ये लीग ने इस समय नारा दिया, तो किस चीज का नारा दिया? लड़ कर लेंगे पाकिस्तान का नारा दिया था। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इस प्रकार 16 अगस्त व उसके पश्चात मुस्लिम दंगाइयों के समूह ने अंधाधुंध मारकाट, आगजनी, बलात्कार और लूटपाट की। कलकत्ता में इस समय अनेक बर्बरतापूर्ण कार्य हुए, जिससे कलकत्ता के महान कत्लेआम के रूप में याद किया जाता है। कलकत्ता के बाद बिहार, अहमदाबाद, पंजाब तथा उत्तर पश्चिम सीमा प्रांतों में भी सांप्रदायिक दंगे फैले। नोआखली इन सांप्रदायिक दंगों से सबसे ज्यादा प्रभावित हुए, जहां शांति की पुनर्स्थापना के लिए गांधी जी को स्वयं जाना पड़ा।
फिर आ जाता है Nau Sainik vidroh. भारत की परिस्थितियाँ ब्रिटिश के लिए अनुकूल नहीं रह गई थी। फरवरी 1946 में बंबई में नौसेना विद्रोह हो गया। यह विद्रोह युद्धपोत तलवार से शुरू हुआ और देखते देखते यह बंबई के तट पर स्थित 22 जहाजों में फैल गया। विद्रोहियों ने अपना नेता एम एस खान को चुन लिया। यह विद्रोह 18 फरवरी से 23 फरवरी 1946 ईस्वी तक चलता रहा। इसका मनोवैज्ञानिक प्रभाव बहुत गहरा था। बंबई में मजदूरों ने इसके लिए अपनी सहानुभूतियां दिखाई। विद्रोहियों की दो मुख्य मांगे थी, उनके साथ नस्लवादी व्यवहार नहीं किया जाए और आज़ाद हिंद फौज के सैनिकों को रिहा किया जाए। भारत के साम्यवादी और समाजवादी दलों ने भी इसी के सहानुभूति, इसी के साथ सहानुभूति दिखाई। समाजवादी दल ने नेता अरुणा आसफ अली ने उनके पक्ष पर भाषण दिया। अंत में सरदार पटेल और मोहम्मद अली जिन्ना की अपील पर उन्हें शस्त्र समर्पण कर दिया। अंतरिम सरकार, अंतरिम सरकार का गठन तो देख लेते हैं। ये हुआ था 2 सितंबर 1946 में। 16 मई 1946 ईस्वी को वायसराय लॉर्ड वेवल ने वेवल ने योजना के अनुसार अंतरिम सरकार बनाने का प्रस्ताव पारित किया। इस प्रस्ताव के अनुसार 40% सीटें हिंदुओं और 40% सीटें मुस्लिम लीग को देने का प्रावधान था। इसके अतिरिक्त शेष 20% सीटें सिखों, भारतीय ईसाइयों, अनुसूचित जातियों, पारसियों को देने का प्रावधान किया गया। तो ये प्रतिशत के क्वेश्चंस बनते हैं। 20% अन्य के लिए था। और 12 अगस्त 1946 को वायसराय ने केंद्र में अंतरिम सरकार गठित करने का निमंत्रण कांग्रेस को भेजा। अगस्त 24 अगस्त 1946 को वायसराय ने अंतरिम सरकार के गठन की घोषणा कर दी, परंतु मुस्लिम लीग ने कांग्रेस के प्रयास के बावजूद इसमें सम्मिलित होने से इनकार कर दिया। अंतरिम सरकार में मुख्यतः सरदार वल्लभ भाई पटेल, जवाहरलाल नेहरू, सी राजगोपालाचारी, सुभाष चंद्र बोस, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, एम आसफ अली, सरदार बलदेव सिंह, जगजीवन राम आदि नेता सम्मिलित थे। लीग में लियाकत अली, आई आई चुदरीगर, अब्दुल खां भिश्तार तथा जोगेंद्र नाथ भांट को अंतरिम सरकार में शामिल करने के लिए प्रस्ताव किया गया।
लीग के सदस्यों का रुख हठ धर्मियों हठ धर्मिता का था, इसलिए किसी भी वार्ता पर अंतिम निर्णय नहीं हो सका और 6 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की बैठक आरंभ हुई, जिसका लीग और देसी रियासतों में बहिष्कार किया। एटली की घोषणा, एटली की क्या घोषणा हुई? फरवरी उन्नीस में। इस विकट राजनीतिक परिस्थिति में ब्रिटिश प्रधानमंत्री एटली ने 20 फरवरी उन्नीस को इंग्लैंड के हाउस ऑफ कॉमन्स में घोषणा की कि ब्रिटिश सरकार द्वारा जून 1948 से पहले भारतीयों को सत्ता हस्तांतरित कर दी जाएगी। इस घोषणा के बाद लॉर्ड वेवेल के स्थान पर लॉर्ड माउंटबेटन को नया वायसराय बनाकर भारत भेजा गया और यहाँ पे माउंटबेटन योजना शुरू हो जाती है। जून उन्नीस में लॉर्ड माउंटबेटन ने 24 मार्च उन्नीस को वायसराय का पद भार ग्रहण कर लिया। कब ग्रहण किया था? तो 24 मार्च उन्नीस को। विचार विमर्श के पश्चात लॉर्ड माउंटबेटन ने यह निष्कर्ष निकाला कि देश का विभाजन ही सभी समस्याओं का हल है। तो इसमें जो प्रमुख बात निकल कर आई वो आई देश विभाजन की बात। कांग्रेस के प्रमुख नेताओं द्वारा विभाजन की स्वीकृति देने के बावजूद गांधी जी और अबुल कलाम आजाद विभाजन के बहुत खिलाफ थे, लेकिन अंततः महात्मा गांधी ने भी तत्कालिक भारतीय परिस्थितियों को देखते हुए विभाजन को अपनी स्वीकृति दे दी। कांग्रेस तथा लीग से विचार विमर्श के पश्चात लॉर्ड माउंटबेटन ने अपनी योजना स्वीकृति के लिए लंदन भेजा, लंदन पहुंचे। सॉरी, आगे देखते हैं। ब्रिटिश सरकार ने कांग्रेस और लीग द्वारा विभाजन स्वीकार कर लिए जाने से 3 जून उन्नीस को विभाजन की योजना प्रकाशित कर कर दी, जिसे माउंटबेटन योजना के नाम से भी जाना जाता है। इस योजना के प्रमुख प्रावधान निम्न थे। तो कौन-कौन से प्रावधान किए गए थे इसमें? सबसे पहला था भारत को दो भागों में यानी भारतीय संघ और पाकिस्तान में बांट दिया जाएगा। फिर दूसरा है सीमा निर्धारण के लिए यह प्रावधान किया गया कि पश्चिमोत्तर सीमा प्रांतों असम के सिलहट जिले तथा सिंध में जनमत संग्रह कराया जाएगा ताकि यह पता चल सके कि ये किस संघ में शामिल होना चाहते हैं। फिर पंजाब और बंगाल के सीमा निर्धारण के लिए इन प्रांतों की विधानसभा को दो वर्गों में बांट, बांटा जाएगा। नंबर वन है मुस्लिम बहुसंख्यक जिलों के का वर्ग और दूसरा है हिंदू बहुसंख्यक जिलों का वर्ग। ये वर्ग इस बात का निर्णय करेंगे कि वे किसमें शामिल होना चाहते हैं। नंबर चार है भारत की संविधान सभा को भी दो भागों में बांटने का प्रावधान था, भारतीय संघ की संविधान सभा तथा पाकिस्तान की संविधान तो नंबर चार है, भारत की संविधान सभा को भी दो भागों में बांटने का प्रावधान था। तो भारतीय संघ की संविधान सभा तथा पाकिस्तान की संविधान सभा। उसके बाद नंबर पाँच है, इन दोनों राज्यों को डोमिनियन स्टेट का दर्जा दिया गया। नंबर छः है, देसी रियासतों को इस बात की पूरी छूट दी जाए कि वे जिस डोमिनियन में चाहें शामिल हो सकती है। यदि कोई रियासत किसी भी डोमिनियन में शामिल नहीं होना चाहेगी तो ब्रिटिश सरकार के साथ उसके संबंध पहले जैसे ही बने रहेंगे। कांग्रेस हा, हा समिति ने, यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक है, 14 जून को इस योजना की पुष्टि कर दी, जिसे पंडित गोविंद वल्लभ पंत ने प्रस्तुत किया था। 10 जून उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को मुस्लिम लीग ने इस प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया। 4 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को ब्रिटिश संसद ने भारतीय स्वाधीनता विधेयक प्रस्तुत किया, जिसे हाउस ऑफ कॉमन्स तथा हाउस ऑफ लॉर्ड्स के नाम से पास कर दिया गया। कौन सा था? हाउस ऑफ कॉमन्स और हाउस ऑफ लॉर्ड्स। 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को इंग्लैंड के सम्राट ने उस पर हस्ताक्षर कर दिए। फिर 14 अगस्त को पाकिस्तान की स्थापना की गई, जिसके प्रथम गवर्नर जनरल मोहम्मद अली जिन्ना तथा प्रथम प्रधानमंत्री लियाकत अली बने। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत की स्थापना की गई और Lord Mount माउंटबेटन governor general तथा जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री बने। तो अभी गवर्नर जनरल थे लॉर्ड माउंटबेटन और प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू। इस प्रकार भारत को स्वतंत्र कराने का राष्ट्रवादियों का प्रयास पूर्ण सफल हुआ तथा भारत की जनता ने स्वतंत्रता प्राप्त हुई। तो इस प्रकार से हमारे भारत को स्वतंत्रता मिली और ये टॉपिक यहीं फिनिश होता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ आप देख सकते हैं हम आ गए हैं अपनी प्लेलिस्ट में। ये हिस्ट्री डिस्क्रिप्टिव स्टडी की प्लेलिस्ट है। आ, कुछ वीडियो अभी मैंने इसमें अपडेट नहीं किए हैं, लेकिन जल्द इसमें मैं आपको आ, वीडियो जो है अपडेट कर दूंगी। जैसा कि आपका कमेंट भी आया था कि अपडेटेड जो वीडियो अभी आ, मैं प्रोवाइड कर रही हूँ वो इस प्लेलिस्ट में नहीं जुड़े हुए हैं। बात सही है, आ, <clears throat> क्योंकि थोड़ी नेट की यहाँ पे प्रॉब्लम है जिसकी वजह से मैं इसे अपडेट नहीं कर पा रही हूँ। लेकिन मैं जल्द ही इसमें जो अभी के वीडियो हैं लेटेस्ट वाली वो इसमें जोड़ दूंगी। अभी इसमें फ़िलहाल 90 वीडियोस अवेलेबल हैं आपको देखने के लिए। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को जरूर प्रेस कर लें ताकि इस तरह का वीडियो जब भी अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। Okay friends, take care, good night and bye bye.